तो गाइज आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Optimum nutrition gold standard 100% whey. काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ मैं इस ब्रांड के साथ। ये जो ब्रांड है ये वर्ल्ड का number one selling protein brand है, पर उसके बावजूद भी मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड हूँ। जो मेरा डिसअपॉइंटमेंट का रीज़न है उसके बारे में हम बात करेंगे आगे इस वीडियो में। सबसे पहले कुछ ज़रूरी चीज़ों पे फोकस कर लेते हैं। जो ONGOLDSTANDARD 100% WHEY का पाउच है या फिर जो बॉक्स आता है उसकी जो डिज़ाइन है वो कम्प्लीटली चेंज हो चुकी है। आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते होंगे कि इनका लेबल पहले किस तरह दिखता था और अब किस तरह दिखता है। डिज़ाइन चेंज के साथ जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को जाननी चाहिए वो ये है कि इंडिया में अब जो ONGOLDSTANDARD 100% WHEY आपको मिलेगा वो इंडियन कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर्ड मिलेगा। देखिए, OPTIMUM NUTRITION ने क्या किया है कि अपनी ONGOLDSTANDARD 100% WHEY की मैन्युफैक्चरिंग आउटसोर्स कर दी है तिरुपति वेलनेस एलएलपी नाम की एक कंपनी को। तो इंडिया में तिरुपति वेलनेस ही ONGOLDSTANDARD बनाती है OPTIMUM NUTRITION के लिए। अब बहुत लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि यार क्योंकि ये प्रोडक्ट अब इंडिया में बनने लग गया है, इंडियन कंपनी बनाती है, तो ज़रूर इसके प्रोटीन में घपला होता होगा। देखिए गाइस, ऐसा नहीं है, प्लीज़ अंडरस्टैंड। जो तिरुपति वेलनेस है वो एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही रेप्यूटेड ग्रुप है। आ, ये जो तिरुपति ग्रुप है ये 2005 से है भारत में, और 2020 के डेटा के अकॉर्डिंग तिरुपति वेलनेस का जो रेवेन्यू है वो 700 प्लस करोड़ है। 700 प्लस करोड़ का इनका एनुअल रेवेन्यू है 2020 के डेटा के हिसाब से। और तिरुपति वेलनेस ऑलरेडी बहुत सारे इंटरनेशनल ब्रांड्स के लिए प्रोटीन बनाते हैं, जैसे कि जीएनसी हो गया, लेब्राडा हो गया, क्यूएनटी हो गया। तो काफ़ी अच्छी, काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है। तो मैंने सोचा ये चीज़ आप लोग को बता दूं। अब मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ बताता हूं जिसको लेके मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड हूं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि मैं कोई भी Whey Protein का रिव्यू करता हूं तो मेरे रिव्यू में जो एक फिल्ट्रेशन मेथड होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है। मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि यार फिल्ट्रेशन मेथड देख के ही अपना Whey Protein चुनो। फिल्ट्रेशन मेथड जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों के लिए फिर से बता देता हूं। देखिए, Whey Protein से एक्सेस लैक्टोज, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स को रिमूव करने के लिए Whey Protein को फिल्टर किया जाता है। और Whey Protein के फिल्ट्रेशन के चार मेथड होते हैं।
Micro filtered, ultra filtered, cross flow micro filtered और आयन एक्सचेंज। इनमें से जो माइक्रो फिल्टर्ड, अल्ट्रा फिल्टर्ड और क्रॉस फ्लो माइक्रो फिल्टर्ड है, ये एक नेचुरल मेथड है आपके Whey Protein को फिल्टर करने के लिए, तो इससे आपका Whey Protein नेचुरल रहता है। पर जो आयन एक्सचेंज वाला मेथड है वो एक केमिकल मेथड है, उसमें केमिकल्स का उपयोग किया जाता है आपके Whey Protein को फिल्टर करने के लिए। तो इससे क्या होता है, Whey Protein के जो नेचुरल तत्व पाए जाते हैं, जिन्हें हम माइक्रो फ्रैक्शंस भी बोलते हैं, वो बहुत हद तक कम हो जाते हैं, बहुत हद तक डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और आपका प्रोटीन डीनेचर्ड बन जाता है। इसीलिए मैं आप लोगों से बोलता हूं कि हमेशा अपना Whey Protein natural filtration method द्वारा ऑब्टेन किया हुआ ही लें। तो फिल्ट्रेशन मेथड मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए जब मैंने ऑन का लेबल पढ़ा, जो नया वाला लेबल है वो पढ़ा, तो ये पाया कि इसमें इन्होंने फिल्ट्रेशन मेथड कहीं भी डिस्क्लोज नहीं किया है। फिर मैंने ऑन का पुराना वाला लेबल पढ़ा और ऑन के पुराने वाले लेबल में मुझे एक बहुत ही अजीब सी चीज़ नोटिस करने को मिली। आप लोग मेरे स्क्रीन पे भी देख सकते होंगे, इन्होंने अपने पुराने लेबल में ये तो लिखा हुआ था कि इनका जो Whey Protein कॉन्सेंट्रेट है वो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन मेथड द्वारा ऑब्टेन किया गया है, पर इनका जो Whey Protein आइसोलेट इसमें यूज किया हुआ है, Whey Protein आइसोलेट जो कि प्राइमरी सोर्स है इस प्रोडक्ट में, तो जो Whey Protein आइसोलेट इसमें यूज किया गया है उसका फिल्ट्रेशन मेथड मेंशन ही नहीं किया है कंपनी ने। और एक you know काफी आ, आ, मैं कहूंगा बेवकूफ बना देने वाली लाइन लिखी है ऑन ने कि micro fractions obtain from whey protein isolate. देखिए माइक्रो फ्रैक्शंस तो आप आयन एक्सचेंज से भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और नेचुरल फिल्ट्रेशन मेथड से भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो जिस तरह इन्होंने Whey Protein कॉन्सेंट्रेट का फिल्ट्रेशन मेथड अपने पुराने लेबल में डिस्क्लोज किया है, उसी तरह Whey Protein आइसोलेट का भी करते, क्यों नहीं किया है Whey Protein आइसोलेट का? तो ये चीज जानने के लिए मैंने ऑन कंपनी को मेल किया और मैंने उनसे पूछा कि आपके Whey Protein आइसोलेट का फिल्ट्रेशन मेथड क्या है। तो पहले तो उन्होंने मुझे एक रिप्लाई दिया जो कि मेरे मुंह में लॉलीपॉप थमाने ऐसा था, बहुत ही नॉर्मल से रिप्लाई दिया कि Whey Protein आइसोलेट को हमने फिल्टर किया है ताकि हम उसमें से एक्सेस लैक्टोज, कार्ब्स और फैट्स निकाल सकें। और उन्होंने ये रिप्लाई देके सोचा कि मुझे इतना पता नहीं होगा प्रोटीन के बारे में तो मैं उनसे पूछूंगा नहीं दोबारा। पर मैंने उनको उनके इस रिप्लाई पर दोबारा मेल किया। मैंने उनसे बोला कि मेरा क्वेश्चन यहाँ पे डिफरेंट है, मैं आप लोगों से ये पूछ रहा हूँ कि आपके Whey Protein आइसोलेट के फिल्ट्रेशन मेथड का नाम क्या है। इसके बाद उनका रिप्लाई आया कि हम अपने Whey Protein आइसोलेट के फिल्ट्रेशन मेथड का नाम डिस्क्लोज नहीं कर सकते क्योंकि ये चीज़ कॉन्फिडेंशियल है। मुझे ना इतना शॉकिंग लगा ये चीज़, मतलब कस्टमर को जो चीज़ जाननी चाहिए वो चीज़ कॉन्फिडेंशियल है। मैंने आपसे कौन सा ट्रेड सीक्रेट पूछ लिया है जो कॉन्फिडेंशियल है, और आपने अपने पुराने लेबल पे Whey Protein कॉन्सेंट्रेट का तो फिल्ट्रेशन मेथड मेंशन किया है, तो आइसोलेट का ही तो मैं पूछ रहा हूं। अगर इतना ही कॉन्फिडेंशियल है आपके लिए फिल्ट्रेशन मेथड, तो आपने Whey Protein कॉन्सेंट्रेट का भी फिल्ट्रेशन मेथड क्यों डिस्क्लोज कर रखा था अपने पुराने लेबल पे? तो गाइज ये मुझे बहुत ही शॉकिंग लगा। मतलब कुछ टाइम बाद तो कंपनीज ऐसा करेंगी कि उनके पर स्कूप में आपको कितना प्रोटीन मिल रहा है वो हाइड कर देंगी, और जब आप कंपनी से पूछेंगे कि भाई कितना प्रोटीन है आपके पर सर्विंग में, तो कंपनी बोलेगी कि ये चीज़ कॉन्फिडेंशियल है। मतलब जो चीज़ आपको जाननी चाहिए वो चीज़ कॉन्फिडेंशियल है। तो ऑन के इस रिप्लाई से मुझे लगता है कि इसमें जो Whey Protein आइसोलेट यूज़ किया गया है वो आयन एक्सचेंज से फिल्टर किया गया है, क्योंकि जो ग्लैम्बिया न्यूट्रिशन का एक और ब्रांड है, जो ऑन है वो ग्लैम्बिया न्यूट्रिशन के अंदर आता है, तो ग्लैम्बिया न्यूट्रिशन का एक और ब्रांड है आइसोप्योर, उसमें भी उसमें भी वो लोग Whey Protein isolate ion exchange द्वारा फिल्टर किया हुआ ही यूज़ करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कंपनी मुझे इसलिए रिप्लाई नहीं कर रही है क्योंकि उनका इसमें यूज़ किया हुआ आइसोलेट आयन एक्सचेंज द्वारा फिल्टर है और कंपनी ये चीज़ अपने कस्टमर से छुपाना चाहती है। तो गाइज ये बहुत बड़ा डाउट था मेरा और ये बहुत बड़ा कंसर्न है इस प्रोटीन पाउडर को लेके। एनीवेज अब हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं और कवर करते हैं इसका रिव्यू। तो आ, सबसे पहले हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो ये एक ब्लेंड प्रोटीन है जिसका प्राइमरी सोर्स, मतलब जो सबसे ज़्यादा इसमें यूज़ किया गया है वो है Whey Protein आइसोलेट, फिर Whey Protein कॉन्सेंट्रेट का यूज़ किया गया है और हाइड्रोलाइज्ड Whey Protein भी इसमें इस्तेमाल किया गया है। हालांकि हाइड्रोलाइज्ड Whey Protein आइसोलेट का है या कॉन्सेंट्रेट का है वो चीज़ कंपनी डिस्क्लोज नहीं करती है। उसके बाद कंपनी यहाँ पे सोया लेसिथिन डालती है, क्योंकि मेरे पास डबल रिच चॉकलेट फ्लेवर है इसलिए कोको पाउडर का इस्तेमाल किया गया है। फ्लेवर्स और आर्टिफिशियल स्वीटनर्स का कंपनी इस्तेमाल करती है। तो गाइस ये तो हो गई इंग्रेडिएंट्स की बात। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं न्यूट्रिशन इंफॉर्मेशन के बारे में। तो कंपनी यहाँ पे आपको 79% प्रोटीन ऑफर करती है, इसीलिए इनका जो सर्विंग साइज है डबल रिच चॉकलेट फ्लेवर का वो 30.4 ग्राम्स का है, जिसमें कंपनी आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन ऑफर करती है। कार्बोहाइड्रेट पर सर्विंग आपको मिलता है 3 ग्राम्स, टोटल फैट आपको मिलता है 1 ग्राम्स। बात करें इनके अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में, तो अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी कहीं भी डिस्क्लोज नहीं करती है। फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में आप लोगों को डिटेल में बता चुका हूं कि कंपनी डिस्क्लोज नहीं करती इनका फिल्ट्रेशन मेथड कौन सा है। बात करूं इनके टेस्ट के बारे में, honestly I have never been a fan of Optimum Nutrition taste. इनका मैंने double rich chocolate, extreme milk chocolate और रॉकी रोड फ्लेवर कंज्यूम किया हुआ है। टेस्ट इसका अच्छा है, आपको कंप्लेन नहीं होगी, पर काफ़ी लाइट सा टेस्ट है, मतलब मुझे काफ़ी रिच टेस्ट पसंद है। तो इसके सामने अगर मैं बाकी इंटरनेशनल ब्रांड्स को कंपेयर करूं तो मुझे उन इंटरनेशनल ब्रांड्स के टेस्ट ज़्यादा अच्छे लगते हैं एज कंपेयर टू ऑन।
बट हैविंग सेड that, इसका टेस्ट भी अच्छा है, आप लोग डिसअपॉइंट नहीं होंगे। मैं बस कंपेयर कर रहा था इंटरनेशनल ब्रांड्स के साथ, तो इसलिए थोड़ा सा मुझे कम अच्छा लगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में। तो कंपनी यहाँ पे लिखती है इनका सर्विंग साइज वन स्कूप 30.4 ग्राम का है। पहले ये लोग अपने लेबल पे लिखते थे कि इनका सर्विंग स्कूप जो है हीपिंग स्कूप है, अभी नए वाले लेबल पे ये चीज़ मेंशन नहीं है, इसलिए मैं राउंडेड स्कूप के हिसाब से मेजरमेंट ले रहा हूँ और जो भी मेजरमेंट आया है वो आप लोगों को मेरी स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके मिक्सेबिलिटी के बारे में। तो मिक्सेबिलिटी इसकी बहुत अच्छी है, 10 से 15 सेकंड में आपको स्मूथ और लम्फ्री शेक मिल जाएगा। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में। तो गाइस मैंने इसका सैंपल दिया था एक NABL accredited और FSSAI certified lab में, और मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार इसके पर सर्विंग में पाया गया है 22.2 ग्राम्स प्रोटीन। कंपनी क्लेम करती है कि इनके एक सर्विंग में आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन मिलता है। मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट में इनकी एक सर्विंग में 22.2 ग्राम्स प्रोटीन पाया गया है, मतलब 1.8 ग्राम्स प्रोटीन पर सर्विंग कम पाया गया है। तो गाइस ये तो हो गया detailed review on gold standard का। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके कुछ पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स के बारे में, जो कि कंप्लीटली मेरे ओपिनियन में है। तो बात करूं सबसे पहले पॉजिटिव के बारे में, तो ऑन बहुत ही ज़्यादा पुराना ब्रांड है, 30 साल से भी ज़्यादा पुराना ब्रांड है ये, काफ़ी रेप्यूटेड है, काफ़ी इस्टेब्लिश्ड है। और बात करूं दूसरे पॉजिटिव पॉइंट की, तो इंडिया में जो इस प्रोटीन को मैन्युफैक्चर करता है तिरुपति वेलनेस, वो भी इंडिया की काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है। बात करूं तीसरे पॉजिटिव की, तो मिक्सेबिलिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। बात करूं अगर चौथे पॉजिटिव की, तो इसका जो इंग्रेडिएंट्स है वो काफ़ी नीट एंड क्लीन है, फालतू के चीप फिलर्स और थिकनर्स इसमें ऐड नहीं किए गए हैं। बात करूं अगले पॉजिटिव पॉइंट की, तो इसमें आपको नंबर ऑफ सर्विंग ज़्यादा मिलती हैं। अगर आप इसका 5 LBS का बॉक्स लेंगे तो इसके डबल रिच चॉकलेट में आपको 74 सर्विंग्स मिलती है, जबकि इनके जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके 5 LBS के बॉक्स में आपको अराउंड 65-66 सर्विंग्स ही मिलती है। तो इसमें नंबर ऑफ सर्विंग ज़्यादा है, वो भी मैं एक पॉजिटिव में कंसिडर करूंगा। बात करें आ, सबसे लास्ट पॉजिटिव पॉइंट की, तो ऑन ने अपने ऑथेंटिसिटी का भी काफ़ी ख्याल रखा हुआ है, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा डुप्लीकेसी आती है, इसलिए ऑन ने आ, इसके ऑथेंटिकेशन के लिए आगे आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन स्टिकर दिया हुआ है, साथ ही साथ आपको गोल्ड होलोग्राम मिलेगा और अब इसमें ट्रांसपेरेंट कलर की स्कूप आती है, तो इन्होंने ऑथेंटिसिटी का भी अपने ख्याल रखा हुआ है। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके डिसएडवांटेज के बारे में। तो सबसे पहला डिसएडवांटेज, जो कि मेरे लिए सबसे मेजर डिसएडवांटेज है, वो है कंपनी का फिल्ट्रेशन मेथड डिस्क्लोज ना करना। दूसरे नेगेटिव की अगर मैं बात करूं तो वो है इसका प्राइसिंग पॉइंट। देखिए, ऑन का आप अगर टू एल बी एस लेंगे तो वो आपको ढाई हज़ार से तीन हज़ार रुपये में आएगा, मतलब टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर थ्री थाउजेंड रुपीज़ में आएगा। और ऑन का अगर आप बड़ा बॉक्स लेते हैं, फाइव एल बी एस लेते हैं, तो वो आपको साढ़े पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में आएगा, मतलब five thousand five hundred to six thousand के बीच में आएगा। अब क्योंकि ये प्रोटीन इंडिया में मैन्युफैक्चर होने लग गया है, उसके बावजूद भी ऑन ने अपना जो प्राइस है वो सेम रखा है। तो मुझे नहीं समझ में आता है ऐसा क्यों। अब ये इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है तो आप इसका बड़ा बॉक्स 4500 का बेचिए, फाइव एल बी एस का बॉक्स 4500 का बेचिए, बट स्टिल ऑन उतना ही पैसा चार्ज कर रहा है जितना वो पहला करता था। तो ये मैं एक नेगेटिव में काउंट करूंगा। बात करूं सबसे लास्ट नेगेटिव के बारे में तो वो है इनका अमीनो एसिड प्रोफाइल भी ये लोग डिस्क्लोज नहीं करते हैं। तो गाइस, उम्मीद करता हूं आज का रिव्यू आप लोगों को अच्छा लगा हो। एक पॉइंट जो मैं मिस कर गया हूं, ये जो प्रोटीन है ये इन्फॉर्म्ड चॉइस द्वारा सर्टिफाइड भी है। तो ऑन बेसिकली ये कहना चाहता है कि इनके प्रोटीन में कोई भी बैंड सब्सटेंसेस नहीं है। मैंने सोचा ये पॉइंट भी आप लोग को बता दूं क्योंकि मैं मिस कर दिया हूं। तो गाइस, मैं पूरी डिटेल तरीके से कवर कर चुका हूं ONGOLDSTANDARD का रिव्यू। उम्मीद करता हूं हर बार की तरह ये ऑनेस्ट रिव्यू आप लोगों को पसंद आया हो। आ, मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में। Till then be healthy, take care and जय हिंद।